अहम भक्तोपराधीन ही स्वतंत्र एव द्विजः साधु विग्रस्त हृदयो भक्तै भक्त जन प्रिय। तो ये जो है भगवान ने दुर्वासा ऋषि से कहा था कि हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, मैं तो भक्तों के बस में हूं। हालांकि संसार में मेरी स्तुति की जाती है नमो ब्राह्मण देवाय के रूप में, हाँ मैं भक्त ब्राह्मणों को भी प्रोटेक्शन देता हूँ, लेकिन जब तुल, तुलनात्मक दृष्टि से देखा जाता है भक्तों को और वैष्णव सॉरी वैष्णव को और जो है ब्राह्मणों को, तो फिर मैं वैष्णव का ही चयन करता हूँ। इसलिए मैं अपने भक्तों से जो है एक इंच भी कहीं हट करके नहीं जा सकता। अहम भक्तो पराधीन ही स्वतंत्र इव द्विजः। हे द्विज, हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, मैं रत्ती भर भी भक्तों से जो है क्या है स्वतंत्र नहीं हूँ। वो जैसा मेरे को कहते हैं वैसा ही जो है मैं काम करता हूँ। ताई अहीर की छोरिया छचिया बर छाछ पे नाच नचा। जो भगवान अनंत कोटि ब्रह्मांडों को अपने इशारे से नचाते हैं, वही भगवान जो है इस Vrindavan धाम में, इस ब्रजभूमि में और जो है क्या नाम है गोपियों के इशारे से नाचते हैं। थोड़ी सी छाछ के लिए भगवान नृत्य करते हैं जिससे मेरे को छाछ मिलेगी। तो इस प्रकार जो है हमने उस लीला का जो है श्रवण किया कल। और आज जो है बाई चांस कोई भक्तों का भक्त भी नहीं है, क्योंकि भगवत भक्त बनना इतना आसान नहीं है। जितना कहना आसान होता है उतना बनना आसान नहीं है। तो यदि कोई भक्तों का भक्त भी नहीं है, भक्त भगवान का भक्त नहीं है, तो कम से कम उनके भक्तों का जो भक्त बनता है, अपनी सेवाओं के द्वारा यदि भगवत भक्त को भी प्रसन्न कर लेता है तो भी भगवान उसके ऊपर असीम कृपा करते हैं। है? इसमें जैसे बताया गया है, साधु भी साधु भी ग्रस्त हृदय भक्त ही भक्त जन प्रिय, भक्त ही भक्त जन, जो भक्तों के भक्त जन हैं, जो भक्तों के भी भक्त हैं, है, वो भी मेरे को क्या है बहुत प्रिय है। और इस दूसरे जो है दसवें अध्याय में, इसमें जो जो भगवान के जो भक्त हैं, कैसे भगवान अपने भक्तों के भक्तों के कारण और उनके जो भक्त नहीं हैं उनके ऊपर भी भगवान कृपा करते हैं। तो यहाँ पर जो है यमलार्जुन के ऊपर भगवान ने किस प्रकार के, यमलार्जुन कोई भगवत भक्त नहीं थे, जैसे इसमें जो है बताया, क्या नाम बता रहे हैं Prabhupada जी बता रहे हैं कि नलकुबर और मरी मणिग्रीव जो है भक्त नहीं थे। ठीक है, नहीं भक्त थे तो आगे भक्त बन जाते थे, बोला नहीं, ऐसी भी कोई उनकी इच्छा नहीं थी। अच्छा, तो देवताओं के जो है क्या नाम है, कुबेर के पुत्र है, है देवता है जो है, तो उससे उनकी कृपा होनी चाहिए, बोला वो भी नहीं था। हालांकि धन देवताओं के जो कोषाध्यक्ष हैं कुबेर, और कुबेर मेरे भक्त हैं, उनके हालांकि ये पुत्र हैं, तो कोई ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा कोई धनी व्यक्ति या कुलीन व्यक्ति या विद्या संपन्न व्यक्ति या सौंदर्य संपन्न व्यक्ति मेरी कृपा को प्राप्त कर लेगा, बोला वो भी नहीं। तो फिर इन्होंने कैसे प्राप्त किया? तो बोला वो नारद के इस आशीर्वाद से ही प्राप्त किया, नहीं तो इनको कभी भी वो भगवत कृपा, मेरी कृपा मिलने वाली नहीं थी। हुँ? क्योंकि जो है सुखदेव Goswami बोलते हैं कि नारद जी ने कहा था, क्या कहा था? भगवान ने कहा था, देवर्षि में प्रियतमो यत इमौ धनद आत्मजौ तत तथा साध इष्यामि यद गीतम तत् महात्मना। तत् गीतम महात्मना है, उन्होंने जो आपको कहा था, जब साप दिया था उस महात्मा ना देवर्षि नारद ने जब आपसे कहा था तत् तथा साध इष्यामि, केवल मैं उनकी वाणी को सत्य करने के लिए और आज आपके सामने उपस्थित हूं, नहीं तो वृक्ष बन के खड़े रहते आप। तो भक्त के आशीर्वाद से, भक्त की कृपा से जो है और प्राप्त हो सकती है, कृपा प्राप्त हो सकती है। Prabhupada जी ने जो है और भी आगे जो है कहा है, क्योंकि बोलते हैं Prabhupada जी ने उदाहरण दिया है कि आमी तो कंगाल Krishna Krishna बोली धाये तब पाछे पाछे। Prabhupada जी बोलते हैं कि यदि Krishna की कृपा सीधे सीधे नहीं होती है, लेकिन यदि किसी भक्त का सानिध्य हम ग्रहण करते हैं तो उससे भगवान की कृपा बहुत आसान हो जाती है। इसलिए नरोत्तम Das ने क्या ना, ये Bhaktivinoda ठाकुर का भजन है, आमी तो कंगाल Krishna Krishna बोली दाई तब पाछे पाछे। हे वैष्णव ठाकुर, तो आमी तो कंगाल Krishna Krishna बोली दाई तब पाते पाछे पाछे। हे वैष्णव ठाकुर, मेरे अंदर इतनी कोई विशेष क्वालिटी नहीं है, बस मैं तो आपके पीछे पीछे चल सकता हूँ, आप जैसा कहेंगे मैं उसको कर सकता हूँ आपकी कृपा से।
तो इस प्रकार जो है Prabhupada जी इसका जो है सारांश दे रहे हैं कि गौड़ीय वैष्णव समाज में भक्तों को चाहिए कि रूप Goswami के आनुगत्य में रह करके और एक प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरु का शरणागति ग्रहण करके और हमें भक्ति का अनुशीलन करना चाहिए, जिससे हम भक्ति मार्ग में उन्नति कर सकें। अपने बलबूते से कुछ हो नहीं सकता। तो इसी कथा को जो है आगे बढ़ाते हुए, और कल हमने सुना था कि कैसे भगवान ने जो भगवान को बांध दिया और बांध करके माता यशोदा अपने घर के कार्यों में व्यस्त हो गई और कुछ बच्चों को नियुक्त कर दिया था कि मेरे लाला को तुम देखते रहना, यदि कोई उत्पात करता है, कहीं इधर उधर जाता है तो तुरंत मेरे को सूचना कर देने का। तो आप सभी जानते हैं कि बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, वो कौन से रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जब बड़े बड़े रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभा रहे हैं तो, तो छोटों का तो फिर कहना ही क्या। तो इसलिए थोड़ी देर तो उन्होंने हाँ हाँ मार तो दी माता के सा-, सामने, लेकिन बा-, बाद में एक मिनट ही बाद सब भूल गए और अपने अपने काम में लग गए। तब जो है सामने भगवान की दृष्टि दोनों वृक्षों पर पड़ी और जैसे ही उन दोनों वृक्षों में पड़ी तुरंत उनको नारद जी याद आ गए। अरे हाँ, नारद जी ने इनको साप दिया था और कहा था कि जो है देवताओं के सौ वर्ष बाद में तुम्हारा अवश्य ही कल्याण होगा और स्वयं वासुदेव का सानिध्य प्राप्त होगा। आज चलो नारद जी की वाणी को मैं सत्य करता हूँ। और इस प्रकार भगवान क्या किए? <clears throat> पुरा नारद सापेन वृक्षितं प्रापितो मदात् नलकूबर मणिग्रीवो इति ख्यातो श्रेय अन्वितौ। सुखदेव जी बोलते हैं कि हे राजन परीक्षित, पुरा नारद सापेन वृक्षितां प्रापितौ मदात। ये जो घमंडी, ये जो वृक्ष के रूप में देख रहे हैं, ये जो है क्या है, नलकूबर मणि मणिग्रीवो इति। ये नलकूबर और मणिग्रीव हैं जो है देवताओं के कोषाध्यक्ष कुबेर के पुत्र हैं, और ये धन में इतने मद थे जिसके कारण नारद को क्या करना पड़ा, इनको वृक्ष योनि में जाने का साप देना पड़ा। ख्यातो श्रेय अन्वितो, इनकी बड़ी ख्याति थी, ऐश्वर्य में बड़े मत थे, धन धनाढ्य थे, इसलिए इनको ऐश्वर्य मद में इनको बड़ी ख्याति मिल गई थी। ख्याति तो मिलती है किसी न किसी को, किसी को सज्जनता में मिलती है और किसी को दुर्जनता में भी बहुत रिकॉर्ड तोड़ते हैं, लेकिन रिकॉर्ड तोड़ ही देते हैं किसी न किसी में। तो इनको जो है श्रेय अन्वितो, ऐश्वर्य में इनको बड़ी ख्याति मिली थी। तो परीक्षित ने प्रश्न किया कि हे गुरुदेव, आप ये बताइए, ऐसा क्या कारण था कि नारद नारद ने जो है इनको साप दिया है? नारद तो ऐसे नहीं हैं, वो तो बड़े सील हैं, और नारद जी तो हर समय जो है क्या है, जो कोई गुस्सा भी रहता है, यदि उनके सामने नारद जी आ जाते हैं तो उनका गुस्सा भी कहाँ छूमंतर हो जाता है, लेकिन उनको क्रोध आना ये तो बड़ी आश्चर्य वाली बात लगती है, इसलिए आप हमें बताइए। तो इसी कथा को आगे बढ़ाते हुए सुखदेव Goswami बोलते हैं कि राजन, एक बार की बात थी, ये दोनों कुबेर के पुत्र कुछ स्वर्गीय स्त्रियों को लेकर के, और चूंकि इनके जो पिताजी हैं कुबेर, वो रुद्र के मित्र हैं, तो रुद्र के मित्र होने के कारण जो है क्या नाम है, इनके ऊपर भी रुद्र की कृपा है, इसलिए क्या थे कि वारुणे मदराम पीत्वा मदः मदः आधूर्णित लोचनो स्त्री जनै अनुगायद भी चरेतु पुष्पितये पुष्पते बने। वारुणे मधुरा पीत्वा मद आघूर्णित लोचने, इन्होंने क्या किया था जो है, इन्होंने मदरा का वारुणी का पान किया था, वारुणी मदुरा का पान किया था, जिसके कारण उनको इतना नशा हुआ कि उनके आंखें घूम रही थी। क्या नशे के कारण उनकी क्या कर रही थी, आंख घूम रही थी। और स्त्री जनई अनुगायद वे, ठीक है कोई बात नहीं है, आजकल जो है लॉकडाउन में आप जानते हैं कि जब एक मदुरा का शराब की दुकान खुली थी, कितना चार, कौन बोल रहा, चार किलोमीटर तक लंबी लाइन थी, है? <laughs> सोच लो। लेकिन चलो इस बहुत यहाँ तो ठीक है, लेकिन स्वर्ग में भी ये सारी समस्या देखने के लिए मिलती है। तो उन्होंने जो है क्या नाम है, एक जो है क्या नाम है, एक अग्रवाल था, वो शराब पी के आया था, गाड़ी में जा रहा था, उसने लगभग दो तीनों को टक्कर मार दी। इतने लोग पागल होते, कुछ दिन जो है उनको नहीं मिला, इतने पागल हो गए थे तो क्या कुछ कह नहीं सकते हैं। तो यहाँ भी हम देख सकते हैं कि Prabhupada जी इस बात को लिख रहे हैं कि लोगों के पास में धन है, इस जहाँ धन होता है वहाँ समस्याओं की भी बड़ी भीड़ लग जाती है, अपार समस्याएं उसके सामने आ जाती हैं। समस्या का मतलब जहाँ धन है वहाँ निश्चित रूप से जो है, अब धन है तभी तो शराब पीते हैं, जब शराब पीते हैं तो है, स्त्री संग करते हैं। जैसे कौन बोला था, एक बार कोई व्यक्ति जो है किसी से मिलने के लिए गया तो जो है उनका स्वागत सत्कार किया, तो बोला क्या नाम है आप, क्या लें, क्या नाम है, बोले आप कुछ, बोला पीते हैं, बोला कभी कभी पी लेते हैं, मतलब <laughs> ऐसा कुछ बात आ रही थी शायद, इसमें एक बात है। अच्छा ठीक है, तो उसको हम न कह करके तो बात ये, ये बता रहे हैं कि बारुणी मधुरी मधुरा पित्वा मद आघूर्णित लोचने, जिससे नशे के कारण उनकी आंखें क्या कर रही थी, घूम रही थी। स्त्री जनी जनई अनुगायद भी, और उनके साथ में स्वर्गीय स्त्रियां स्त्रियां थीं जो क्या कर रही थी, गा रही थी, बजा रही थी, नृत्य कर रही थी। चरे तो पुष्पितई बनई, और भगवान शिव का जो उद्यान था, वन था, जो गंगा के तट पर ही था, उसमें वो क्या कर रहे थे, बड़े मस्त होकर के जो है भ्रमण कर रहे थे। इसलिए Prabhupada जी बोल रहे हैं कि जहाँ धन है लोग उन्नति तो करते हैं, लेकिन क्या उन्नति कर रहे हैं? बोला उन्नति हो रही है, कसाई घर बना रहे हैं, वेश्यालय खोले जा रहे हैं, वो भी परमिशन। एक बार मैं जो है क्या नाम महाराष्ट्र में ट्रेवलिंग कर रहा था तो वहाँ लिखा था परमिट हाउस, तो मैं समझ नहीं पाया था क्या परमिट हाउस है, कितने सारे परमिट हाउस आप देखे होंगे ना उधर। ये पहला मैंने महाराष्ट्र में ही देखा, यहाँ तो ऐसा कहीं नहीं मिलेगा आपको परमिट हाउस, हालांकि होगा लेकिन ऐसा है, है? हाँ, यहाँ बिना परमिट के, वहाँ तो कम से कम परमिट दिया है। तो बोले नारद जी कह रहे हैं, जब उधर से जब हुए और उसके बाद में उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है गंगा में पहले जो है घूमे, इसके बाद में उन्होंने गंगा में प्रवेश किया, वो भी निर्वस्त्र प्रवेश किया। और निर्वस्त्र प्रवेश करके है, जैसे हाथी है, हथनियों के ऊपर जो है पानी उछालता है और जो है मौज मस्ती करता है, तो ऐसे ही ये दोनों उन स्त्रियों के साथ में जो है इस प्रकार नग्न होकर के और जल क्रीड़ा कर रहे थे। तो अचानक जो है नारद जी वहां से आ रहे थे। हालांकि नारद जी का कोई इधर आने का कोई विचार नहीं था, लेकिन भक्त जो हैं, भक्त क्या है, हमेशा किसी न के, किसी न किसी, किसी के ऊपर जो है कृपा करने के लिए लालायित रहते हैं। तो स्पेशली आज उनकी इच्छा हुई कि देखो ये देवताओं के पुत्र हैं और ये लोग भी जब ऐसा करेंगे तब दूसरे लोग फिर कैसा करेंगे, इसलिए आज उनके ऊपर स्पेशल कृपा करने के लिए नारद जी उसी रास्ते से निकल पड़े।
तो जैसे उस रिश्ते से आए थे तो स्त्रियां थी, तो उन्होंने तो फटफट करके जो है कपड़े पहन लिए, लेकिन दोनों के दोनों नंगे के नंगे पानी के अंदर खड़े रहे। और Prabhupada जी ने तात्पर्य में लिखा है कि लोग धाम में जाते हैं अपने पापों को नष्ट करने के लिए। किसी पवित्र स्थल में जाना चाहिए पापों को नष्ट करने के लिए, न कि जो है पापों को बढ़ाने के लिए। तो गंगा जी जो है ये भगवान की जो है क्या ना तीनों लोकों को पावन करती हैं। स्वर्ग में भी गंगा, मृत्यु लोक में भी गंगा, अधोलोक में भी गंगा, और फिर जो है फिर स्वर्ग में चली जाती है। ये सर्किल बना हुआ है। तो स्वर्ग में जो है गंगा जी का नाम है मंदाकिनी, और जो है क्या नाम है मृत्यु लोक में, स्वर्ग लोक में जो है उनका नाम है आकाश गंगा, दूसरा नाम है उनका भगवान के चरणों से क्या नाम है मंदाकिनी, और जो है क्या नाम है इधर है भागीरथी, करेक्ट, इधर भागीरथी, और पाताल लोक में भोगवती। इस प्रकार जो है गंगा जी तीनों लोकों को पावन करती है और फिर ये स्वर्ग में लौट करके चली जाती है गंगा सागर में मिल करके। तो इस प्रकार जो है लोगों को गंगा में स्नान करना चाहिए इस भाव से कि भगवान का चरणामृत है। इस भाव को लेकर के गंगा में स्नान करना चाहिए, न कि जो है पिकनिक के आजकल जो है, क्योंकि हिमालय जो है पिकनिक का स्थान नहीं, हिमालय तपस्या का स्थल है। तो वहाँ जो है लोग आजकल पिकनिक मनाने के लिए जाते हैं। तो इसलिए जो है, क्योंकि ये बात जो है शिव जी को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, है कि नहीं? शिव जी तो भगवत भक्त हैं भाई, जैसे नारद भगवत भक्त हैं ऐसे शिव जी भगवत भक्त हैं। तो उन्होंने देखा कि भाई ये तो बहुत ही बढ़ता जा रहा है, क्योंकि आप होटलों में जाएंगे शुद्ध खाना आपको बिना मदिरा बिना मांस के कोई मोस्टली जो है टोटली जो है क्या नाम है होटल आपको उसमें नहीं मिलेंगे। तो इसलिए उन्होंने लगभग दो तीन चार साल पहले एक एक प्रलय जो है ला करके रख दिया था, है? तो उनको थोड़ा <laughs> सबक सिखाया था। जैसे अब जो है दिया है, है एक भगवान का ये संकेत है, क्योंकि इस समय लोग इतना बढ़ते जा रहे थे, समस्याओं में देख रहे हैं लोगों को घर तो रुकते ही नहीं थे, पूरा बाहर है। पहले कहावत बोलते हैं कि लोग पहले खाने के लिए बाहर आते थे और जाने के लिए बाहर जाते थे, लेकिन आजकल जो है खाने के लिए बाहर जाते हैं और <laughs> सफाई के लिए अंदर आते हैं। <laughs> उल्टा हुआ है। तो यहाँ जो है श्रीमदात अभिजात्यादि यत्र श्री द्यूतम आसवः, तो जहाँ धन रहता है जही भक्त्यो जुसतो जोशान, जही अन्यो जुसतो जोशान बुद्धि भ्रंशो रजोगुण। क्योंकि जितने भी भोग हैं उन भोगों से हमारी बुद्धि क्या होती है, रजोगुणी होती है। रजो रागात्मक विद्धि तृष्णा संगम समुद्भव है, जिसमें जो है भोगों के प्रति लालसा बढ़ती जाती है। और लालसा क्या है, तृष्णा, इसमें कहा गया तृष्णा का मतलब जो कभी खत्म होने वाली चीज नहीं है। एक भोग के बाद दूसरा, तीसरा, तो बोलते हैं श्रीमदात अभिजात्यादि यत्र स्त्री द्यूतम आसवः। तो इस प्रकार जो है धनाढ्य व्यक्ति जहाँ रहते हैं वहाँ स्त्री भी रहती हैं, जहाँ स्त्री है तो वहाँ पीना भी आ जाता है, पीना भी आता है तो खाना भी आ जाता है। और इस प्रकार जो है उनका जो जीवन है वो क्या होता जाता है, पतन की तरफ चलता जाता है। इसलिए नारद जी ने विचार किया कि आज उनका क्या करना चाहिए, इनके ऊपर कल्याण करना चाहिए। और बहुत सारी बात कही नारद जी ने कि देखो वास्तव में धन भगवत कार्य के लिए उपयोग करना चाहिए, लेकिन ये धनी व्यक्ति लोग जो है इतने धन के मद में मदांत होते हैं कि अन्य लोगों को देख नहीं पाते हैं। तो इसलिए उनको जो है क्या करना चाहिए, जब उनका धन मद खत्म कर देना चाहिए तो सामान्य लेवल लेवल पर जब आते हैं तब एक दूसरे को समझ पाते हैं, क्योंकि ये लोग अपने स्वाद के लिए और दूसरों दूसरे जो जीवात्मा है उनका भी वध करते रहते हैं। और विशेष करके Prabhupada जी ने कहा कि जो धनी व्यक्ति रहते हैं, भक्त भी उनके पास में जाने से थोड़ा डरते हैं। सामान्य लोगों के पास में तो ऐसे ही चले जाते हैं, अरे बोल कैसे हो, हाँ ठीक है प्रभु आप आइए बैठिए। लेकिन धनी के पहले आपको जो है टाइम लेना होगा, फिर जो है वो बताएगा, तब फिर वो जाना होता है। तो धनी लोगों से मिलना भी इतना आसान नहीं है। तो इसलिए Prabhupada जी क्या नाम है, नारद जी ने सोचा इनका थोड़ा इलाज कर देना चाहिए। और इलाज कैसा होगा, तो इलाज इस होगा कि इनको जो है धन का मद है, इसलिए धन को ही खत्म कर देना चाहिए। है? तो उन्होंने जो है तुरंत Srimad से अंधे लोगों की दवा दरिद्रता। तो आज उन्होंने जो है असत श्री मदांधस्य दारिद्र्यम परमम अंजना, है जो धनाढ्य व्यक्ति हैं उनकी आंखें क्या हैं, है, अभी जो है उनमें रोग लग गया है। जब, जब आंखें धीरे धीरे करके दिखाई नहीं देता है तो उसमें फिर अंजन डालने की बहुत ज़रूरत होती है। तो ऐसे ही जो धनाढ्य व्यक्ति हैं धन मद से जब अंधे हो जाते हैं तो उनका जो है अंजन क्या है, दरिद्रता है। जैसे ही दरिद्रता आ जाती है तो बिल्कुल फिर जो है बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं। इसलिए नारद जी ने श्राप दे दिया, अतो अरतः स्थावरतं स्यातं नैवं यथा पुनः स्मृति स्यात् मत प्रसादेन तत्रापि मत अनुग्रह।
नारद जी ने वृक्ष बनने का श्राप दिया। वृक्ष क्यों बनने का श्राप दिया? दूसरा भी तो श्राप दे सकते थे। तो नारद जी ने वृक्ष बनने का श्राप इसलिए दिया कि वो जो है जल में स्नान कर रहे थे, नग्न स्नान कर रहे थे, और जो जल में नग्न स्नान करता है उनको वृक्ष के शरीर में जाना होता है। हम्म। तो इसलिए जो है उन्होंने श्राप दिया है, अतो अरतः स्थावरताम स्यातम नैवं यथा पुनः। अब तुम क्या करो, वृक्ष शरीर में चले जाओ, जिससे स्यातम नैव यथा पुनः, पुनः ऐसी तुम गलती नहीं करोगे। हम्म? तब जो है वो थोड़ा जब जैसे ही उनको साप मिला तो उनकी आंखें जब घूम रही थी तो, तो रुकी, क्योंकि जब होता है जब <laughs> किसी को जो है दंड मिलता है तो फिर आंखें ठीक ठाक हो जाती हैं। तो फिर नॉर्मल आंख हुई और फिर उन्होंने देखा कि हाय बहुत गलती हो गई, तो क्षमा याचना किया। तो उन्होंने कहा ठीक है, तुम्हारे लिए जो है थोड़ा सा मैं वो करता हूँ, क्या करता हूँ, स्मृति स्यात् मत प्रसादेना। क्योंकि वृक्ष का जो शरीर होता है उसमें जो है जड़ रहता है, मूड रहता है, उसमें कोई उनको कुछ याददाश्त नहीं रहती। लेकिन नारद जी ने कहा तुम्हें याददाश्त बनी रहेगी और मत अनुग्रहात, मेरे अनुग्रह से तुम्हें उसमें क्या होगी, तत्र प्रसादेन स्मृति स्यात् मत प्रसादेन तत्रापि मत अनुग्रहात और वासुदेव सानिध्यम लब्ध्वा। एक तो तुम्हें जो है याददाश्त बनी रहेगी मेरी कृपा से, दूसरा जो है तुम्हें भगवान वासुदेव का सानिध्य प्राप्त होगा, उनके आशीर्वाद से तुम्हारी मुक्ति होगी और उनकी आपके ऊपर कृपा होगी। इस प्रकार जो है नारद जी साप दे करके और वहां से चले जाते हैं। तो भगवान को अभी उन नारद जी की बात याद आ गई, बंधे हुए। तब उन्होंने देखा कि भाई समय तो पूरा हो गया है, तो उन्होंने देखा कि अब इनका उद्धार कर देना चाहिए। सौ वर्ष हो चुका है देवताओं का, और ये वृक्ष जो है साधारण वृक्ष नहीं थे, बहुत विशाल वृक्ष थे। है अर्जुन, यमला अर्जुन, यम, यमला अर्जुन जैसे बट बट वृक्ष होते हैं ना, है बरगद के वृक्ष देखे ना, मायापुर में कितने बड़े बड़े वृक्ष हैं। तो ऐसे ही जो है ये भी यमलार्जुन कोई साधारण वृक्ष, आप सोचो देवताओं के सौ वर्ष जो जिंदे रहे हैं वो कोई साधारण तो हो नहीं सकते, है कि नहीं? इतना मजबूत वृक्ष थे। तो जो है सौ वर्ष तक कितनी आंधी आई, तूफान आए, कितने जो है असुरों के उपद्रव हुए, लेकिन उनका कुछ नहीं हुआ।
तब जो है आज भगवान श्री Krishna ने नारद जी की बात को सत्य करने के लिए और जो है दोनों वृक्षों का उद्धार करते हैं। तो बच्चे तो खेल में लग गए, इधर भगवान जो है उखल से बंधे ही थे। माता उखल ने जो है उखल से बांध दिया था। जो चोरी करता है वो तो पनिशमेंट का अधिकारी है ही है, लेकिन जो सहायता करता है उसको भी पनिशमेंट देना चाहिए, इसलिए उखल को भी बांधा। और बांध करके भगवान क्या किए, उसको जो है थोड़ा सा झटका दिए तो उखल जो है नीचे गिर गया, नीचे गिर गया तो अब लुढ़कने में आसान हो गया, वैसे घसीटने मुश्किल होता था। तो लुढ़कते लुढ़कते भगवान जो है पैर अपना घुटनों के बाद चलते चलते और दोनों वृक्षों के बीच में गए, भगवान सीधे निकल गए। उखल थोड़ा चौड़ा था इसलिए वो हटक गया। तब भगवान ने क्या किया, भगवान ने जो है उसके बाद में थोड़ा सा झटका दिया, झटका दे करके और दोनों के दोनों वृक्ष क्या हो गए, उसी समय जो है धराशायी हुए। ऐसा बताते हैं कि जिस समय वृक्ष पतन हुए, गिरे नीचे, इतना विशाल उनका वो हुआ तक जैसे पृथ्वी में कंपन हो, जैसे कहीं वज्रपात हुआ हो। तो उसमें से जो है जैसे जैसे वृक्षों का वो होता है, देवर्षि में प्रियतमो यत इमौ धनद आत्मजौ तत् तथा साधयिष्यामि यत गीतम तत् महात्मना। भगवान जो हैं नारद जी की बात को याद करने के लिए और उनका उद्धार करते हैं। दोनों वृक्ष टूट करके जमीन में गिर जाते हैं, बहुत बड़ा साउंड होता है। उसी समय उससे दो क्या हुए, दो जो है देव स्वरूप उनमें से प्रकट होते हैं, देवता दो प्रकट होते हैं। हाथ जोड़ करके भगवान के सामने जो है उनकी स्तुति करते हैं। बहुत सुंदर स्तुति किया है। अनुजानी नो भूमन तत अनुचरम तत अनुचर किंकरौ दर्शन नो भगवत ऋषे आसीद अनुग्रह। अनुजानी ही नो भूमन, हे विराट रूप, मेरा जो है आप प्रणाम स्वीकार करें। हम जानते हैं कि आपका जो हमारे ऊपर इस प्रकार अनुग्रह हुआ है, अनुजानी ही, तब अनुचर किंकरो, क्योंकि हम जो हैं नारद जी के किंकर हैं।
क्योंकि नारद जी का साप मिला था। वास्तव में जैसे भगवान का किसी के ऊपर गुस्सा दिखाना और किसी के ऊपर आशीर्वाद देना दोनों ही समान है, क्योंकि भगवान आशीर्वाद देकर के भी उद्धार करते हैं और किसी को मार करके भी उद्धार करते हैं। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि जैसे भगवान का जो है कृपा और जो है साप दोनों ही समान होते हैं, ऐसे ही भक्तों का भी ये है। तो नारद जी ने जो है उनके ऊपर कृपा करने के लिए अनुचरह किंकरो, तब अनुचरह किंकरो, हम क्या हैं, नारद जी के अनुचर थे, किंकर थे, इसलिए दर्शनम नो भगवत, है, आपका जो दर्शन हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है, आज हम आपको देख रहे हैं। ऋषि आसित अनुग्रहात, एक केवल नारद ऋषि का ही अनुग्रह है। नारद जी की कृपा से जो है हम आपका दर्शन कर पा रहे हैं। Prabhupada जी इसके तात्पर्य में लिख रहे हैं कि नारद जी का वास्तव में दर्शन जिसको होता है उसके ऊपर भगवत कृपा अवश्य होती है। नारद का मतलब ही होता है नारद, जो भगवान को देने वाला, भगवान को देने वाले नारद जी हैं। और सार्वभौम प्रभु इसके बारे में थोड़ा सा बोलते हैं। नारद का मतलब होता है नारद, मतलब जिनका वचन कभी भी खाली नहीं जाता है। नारद जी ने जो बोल दिया इसका मतलब है वो तीनों कालों में वो सत्य होगा ही होगा। नारद, <laughs> नारद मतलब जिनके वचन कभी भी रद्द नहीं होते हैं, रद्द खाली नहीं जाते हैं। तो इस प्रकार जो है उन्होंने क्या नाम है एक्सेप्ट किया अन, जो है नलकुबर और मणिग्रीव ने। तब जो है भगवान की स्तुति करते हैं और स्तुति करते हुए भगवान का हम साढ़े आठ बजे तो कितना, पौने नौ तक ना, हाँ पौने नौ तक, इसलिए आज घड़ी के अनुसार हम जो है कल बहुत गलती हुआ हमसे। तो अभी जो है स्तुति करते हैं, भगवान के चरणों में प्रार्थना कर रहे हैं। क्या प्रार्थना कर रहे हैं भगवान के चरणों में? तो ये प्रार्थना हम सभी की ही प्रार्थना होनी चाहिए और जो है बहुत सुंदर प्रार्थना है, भक्तों के लिए स्पेशली बड़ी प्रेरणादायक है, जिसमें बोलते हैं वाणी गुणानुकथने श्रवणौ कथायां हस्तं च कर्मसु मन तव पादयोर्न स्मरत्यां शिरस्तव निवास जगत प्रणामे दृष्टि सतां दर्शने अस्तु भवत तनूना भवत नूना भवत तनूना। तो वाणी गुणान कथने श्रवणौ कथायाम, नल कुंवर मणिग्रीव जो है भगवान के सामने हाथ जोड़ करके प्रार्थना कर रहे हैं कि हे प्रभु, वाणी गुणान कथने, जो हमारी वाणी है हमेशा आपके कीर्तन में गुणान बाद में लगी रहे। जब भी कुछ शब्द निकले आपकी वाणी हमारी जो है आपके जो है नाम का उच्चारण करे, आपकी लीला कथाओं का गुणगान करे। और श्रवणम कथायाम, हमारे जो कान हैं वो क्या हैं, आपकी लीला कथाओं का हर समय जो है श्रवण करते रहें। हस्तौ च कर्मसु मन तव पादयोर्न, हस्तौ च कर्मसु, और जो हमारे हाथ हैं आपके जो है क्या नाम है मंदिर मार्जनम में, आपकी सेवा में, आपकी कुकिंग में, है, इस प्रकार जो है आपकी सेवा में अरहनिस लगे रहें। और मनः तव पादयोर्न स्मृत्याम, और जो हमारा मन है हे प्रभु आपके चरण कमलों का हमेशा जो है स्मरण करता रहे। शिरस्तव निवास जगत प्रणामो प्रणामे, आप जो हमारा सर है आपके चरणों में हर समय प्रणाम करता रहे। प्रणामे दुख समनम, जैसे सूत क्या नाम है सुखदेव Goswami ने Srimad Bhagavata के अंत में कहा था, नाम संकीर्तन यस्य सर्व पाप प्रणाशनम प्रणामो दुख समनम तम नमामि हरिपरम। प्रणामो दुख समनम, अर्थात जब हम भगवान को प्रणाम करते हैं तो दुख समनम, हमारे दुखों का नाश होता है। इसलिए भगवान को प्रणाम करना चाहिए। तो प्रणाम क्या नाम है, निवास शिरस्तव निवास जगत प्रणामे दृष्टि सताम दर्शने, और हमारी जो दृष्टि है, हमारी जो आंखें हैं, हे प्रभु आपके भक्तों का जो है दर्शन करती रहें। अस्तु भवत तनूना, और इस प्रकार जो है हमारा जो शरीर है हर समय आपकी सेवा में लगा रहे। तब जो है इस प्रकार उन्होंने प्रार्थना किया भगवान से। भगवान ने उनकी प्रार्थना को सुना और प्रार्थना सुन करके भगवान ने आशीर्वाद दिया। भगवान ने कहा, ज्ञातं मम पुरा एवं एतत् ऋषिणा करुणात्मनः यत श्रीमद अंधयो बाघवे बिभ्रंस अनुग्रह कृत, अनुग्रह कृत।
ज्ञातम मम पुरा एवं एतत् ऋषीणाम करुणा आत्मना। भगवान ने कहा कि हे नलकूबर और मणिग्रीव, मुझे ज्ञात था कि आपके ऊपर जो है नारद जी की कृपा हुई है, नारद जी का जो है साप के द्वारा आपके ऊपर जो है कृपा की है, इसलिए ज्ञातम मम पुरा, बहुत पूर्व काल में जो आपको साप दिया था, ये बात मेरे को अच्छी तरह से मालूम थी। तो यत श्रीमंद अध्ययो बाघ भी, और क्यों उन्होंने साप दिया था? क्योंकि उस समय आप Srimad से अंधे हो चुके थे। तो बिभ्रसह है, और आप जो है अनुग्रह कृत, तो उन्होंने अनुग्रह करने के लिए, आपके ऊपर कृपा करने के लिए, आपके पतन को रोकने के लिए, है, जिससे आपका पतन न हो, और इसलिए उन्होंने ये साप दिया है। ये बात को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, इसलिए अब तुम क्या करो, अब तुम जो है मेरा आशीर्वाद प्राप्त करो, और आशीर्वाद प्राप्त करके जो है बिल्कुल निसंकोच हो करके क्या करो, आप जो है अपने घर लौट जाओ, और उसके बाद में तुम्हारा कभी भी इस प्रकार का पतन नहीं होगा। भगवान ने जो है इस प्रकार भक्त को आशीर्वाद दिया। आशीर्वाद दे करके दोनों ने हाथ जोड़ करके जो है भगवान की प्रदक्षिणा की, और प्रदक्षिणा करके जो है दोनों स्वर्गलोक में चले गए। अब इधर जो है जब स्वर्गलोक में चले गए तो इसके बाद में इसकी जब आवाज़ थी, जो गिरे थे, उसकी आवाज़ को सुन करके सारे ब्रजवासी लोग वहाँ दौड़ दौड़ करके आने लगे। पहले तो ये मालूम नहीं चला था कि वज्रपात कहाँ हुआ, क्योंकि लोग समझ रहे थे लगता है वज्रपात हुआ है, कहीं बिजली गिरी है, इसलिए पहले जो है लोग समझ नहीं पाए। लेकिन ब्रज में ये था, विशेष बात ये थी कि ब्रज में कहीं भी कुछ भी होता, सबसे पहले लोग कहाँ आते थे? नंद भवन में सबसे पहले आते थे। तो इससे सोच सकते हैं कि ब्रजवासी चौबीसों घंटे Krishna के चिंतन में मनन मग्न रहते थे। बिना Krishna के वो कुछ न सोचते थे न कुछ जो है करते थे। तो इसलिए सारे ब्रजवासी गण जो है दौड़ दौड़ करके वहाँ आ गए, और आ करके जो है उन्होंने पूछा क्या देखा, तो देखा तो वहाँ जो है दो वृक्ष गिरे हुए। नंद बाबा भी दौड़ करके वहाँ आ गए। आ करके जो है पूछा कौन, किसने क्या किया, क्या किया, क्या किया, लेकिन किसने क्या किया भाई कुछ समझ में नहीं आ रही है। कोई, कोई आंधी तूफान तो कुछ आया नहीं था जिससे वृक्ष गिर जाए, तो इसलिए उन्होंने समझ में नहीं आ रहे क्या करे। तो बच्चों ने कहा कि हमें मालूम है कन्हैया ने जो है इन दोनों को गिरा दिया।
तो बहुत बड़े बूढ़े थे जो थोड़ा सा ज़्यादा Krishna भावना भावित में उन्नत थे, उन्होंने उनको आंख दिखाई। तुम तुम जो है बच्चे लोग इतने बड़े वृक्षों को और छोटा सा बच्चा थोड़ी गिरा देगा, भागो यहाँ से। तब उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम सत्य बोल रहे हैं, इन्होंने गिराया। तो उसमें कुछ जो ब्रजवासी गण थे वो थोड़ा सा उनको डाउट गया, बोला बच्चे लोग जो है झूठ नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि इसके पहले भी इन्होंने, इसने लाला ने कई ऐसे कार्य किए हैं जो बड़े ही अलौकिक थे। जैसे पूतना को वध कर दिया। अब छः, क्या है, तीन क्या नाम है, छह दिन का बच्चा, अभी छठी का उत्सव मनाया जा रहा है, अभी ठीक से उसकी आंख भी बच्चे की नहीं खुलती है छह दिन के में, और उसने पूतना का वध किया, शकटासुर का वध किया, तृणावत का वध किया, और माता को दो दो बार जो है विश्व अपने मुंह में पूरा ब्रह्मांड दिखा चुके हैं। और उन्होंने जो है जब इस प्रकार चर्चा कर रहे थे तो नंद बाबा ने भी है, तब उन्होंने जो ब्रजवासियों ने कहा कि क्या बात है भाई, तो नंद बाबा ने फिर उस बात को प्रकट किया जो नामकरण संस्कार के समय और गर्ग गर्गा गर, गर्ग मुनि ने कहा था, ये बात जो है उनको याद आ गई है। नाम जो है गर्गाचार्य ने कहा था, बहुत सुंदर बात कही थी कि देखो ये जो जब बलराम जी का नामकरण कर दिए, इसके बाद में जो है गर्गाचार्य ने उनको कहा था कि ये जो तुम्हारा जो बच्चा है, नंदोत्सव हो गया ये है,
ये प्रभु जी ये गोवर्धन लीला के बाद कहते हैं।
हाँ है,
गोवर्धन लीला के बाद गो गोप ब्रजवासी पूछते हैं नंद बाबा से, तो नंद बाबा गर्गाचार्य जो कहते हैं उन सारे श्लोकों को
हाँ हाँ हाँ, तो इसमें डाउट हुआ, यहाँ भी उनको शंका तो हुई थी, जो है क्या नाम है वो सोचे थे, है यहाँ भी जो है उनको क्या नाम है, मतलब बच्चों ने जो कहा था कुछ बात उनकी डाउट गई थी, क्योंकि हालांकि बात ये वहाँ जो हुआ है गोवर्धन के बाद में, जो उन्होंने गोवर्धन सात दिन धारण करके रखा था, वहाँ उन्होंने पूरा डिटेल किया था, लेकिन शंका हुई थी, लेकिन यहाँ जो है कुछ क्लियर नहीं हुआ।
किसने किया किया, क्यों विश्वास नहीं किया बच्चे के ऊपर, इसलिए उन्होंने क्या किया, उनको बात को ज़्यादा वो रेस्पेक्ट नहीं दिया, बच्चों की बात को जो है ऐसे ही वो कतार दिया। और इसके बाद में जो है नंद बाबा ने क्या किया था, नंद बाबा ने जा करके जो है लाला को खोल दिया और लाला को खोल करके जो है अपनी गोदी से लगा लिया। इतने में जो है माता यशोदा तो बिल्कुल ये बात देख करके पूरी बेहोश पड़ी थी, बेहोश हो गई थी। उसको बाद में जो है लाला को जब उसकी गोदी में दिया, उसके शरीर का स्पर्श हुआ तो माता की थोड़ी आंखें खुली और आंखें खुल करके जो है अपने लाला को देखा। तो फिर उस समय जो है माता अपने लाला को बच्चा से लगाया और जो है स्तनपान कराया, तो मालूम चला बच्चा सब ठीक ठाक है। तो इस प्रकार जो है भगवान की ये लीला संपन्न हुई, क्या नाम है, नंद गोकुल में संपन्न हुई थी और भगवान को बांध भी दिए थे। और, और इसके बाद में जो है भगवान को जब दोनों वृक्षों का पतन कराए और नलकूबर मणिग्रीव का उद्धार किए, तो यहाँ जो है भगवान को मुक्त कर दिया। तो इस प्रकार जो है ये ऊखल बंधन लीला और यहाँ पर जो है नलकूबर मणिग्रीव का उद्धार, ये दोनों ही लीलाएं संपन्न हो जाती हैं। हरे Krishna.